कन्याकुमारी मंदिर रहस्यों से भरा। कन्याकुमारी भारतीय राज्य तमिलनाडु का एक प्रमुख तटीय शहर है और यह भारत देश की अंतिम दक्षिणी सीमा है। भारत के मस्तिष्क पर मुकुट के समान सजे हिमालय के धवल शिखरों को निकट से देखने के बाद हर सैलानी के मन में भारत भूमि के अंतिम छोर को देखने की इच्छा भी उभरने लगती है। भारत भूमि के सबसे दक्षिण बिंदु पर स्थित कन्याकुमारी केवल एक नगर ही नहीं, बल्कि देशी-विदेशी सैलानियों का एक बड़ा पर्यटन स्थल भी है। देश के मानचित्र के अंतिम छोर पर होने के कारण अधिकांश लोग इसे देखने की इच्छा रखते हैं। इस शहर का नाम यहाँ स्थित प्रसिद्ध कन्याकुमारी मंदिर के नाम पर रखा गया है। इसके एक ओर बंगाल की खाड़ी, दूसरी ओर अरब सागर तथा सम्मुख हिंद महासागर है। इन तीनों का संगम ही एक पवित्र तीर्थ स्थल है। कन्याकुमारी मंदिर की धार्मिक पृष्ठभूमि। कहते हैं कि राक्षस बाणासुर ने तपस्या करके भगवान शिव को प्रसन्न किया और उनसे अमरत्व का वरदान मांगा। भगवान शंकर ने उसे वरदान दिया और कहा, कुमारी कन्या के अतिरिक्त किसी के हाथों से उसका वध नहीं होगा। अमरत्व का यह वरदान पाकर राक्षस बाणासुर त्रिलोकी में उत्पात करने लगा। उसके उत्पात से पीड़ित देवता भगवान विष्णु की शरण में गए। भगवान ने उन्हें यज्ञ करने का आदेश दिया। देवताओं के यज्ञ करने पर यज्ञ कुंड की अग्नि से देवी दुर्गा जी एक अंश से कन्या रूप में प्रकट हुई। प्रकट होने के बाद देवी भगवान शिव को पति रूप में पाने के लिए दक्षिण समुद्र तट पर तपस्या करने लगी। उनकी तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान शंकर जी ने उनका पाणिग्रहण करना स्वीकार कर लिया। देवताओं को यह देखकर चिंता हुई कि यदि देवी का विवाह हो गया तो बाणासुर का अंत नहीं हो सकेगा। तब देवताओं की प्रार्थना पर देवर्षि नारद ने विवाह के लिए आते हुए भगवान शंकर को सुचिंद्रम स्थान पर इतनी देर तक रोक लिया कि विवाह का शुभ मुहूर्त ही टल गया। मुहूर्त टल जाने पर भगवान शिव वहीं स्थानुरूप में स्थित हो गए। विवाह के लिए प्रस्तुत अक्षतादि समुद्र में विसर्जित हो गए। कहते हैं वहीं तिल, अक्षत, रोली अभ्रेद के रूप में मिलते हैं। देवी फिर तपस्या में लीन हो गई। बाणासुर ने देवी के सौंदर्य की प्रशंसा सुनी। वह देवी के पास गया तथा उनसे विवाह करने का प्रस्ताव रखा।
देवी ने उससे कहा कि यदि वह युद्ध में उन्हें हरा देगा तो देवी उससे विवाह कर लेगी। युद्ध में देवी ने बाणासुर को मार डाला। कन्याकुमारी अम्मन मंदिर। सागर के मुहाने के दाईं ओर स्थित यह एक छोटा सा मंदिर है, जो पार्वती को समर्पित है। मंदिर तीनों समुद्रों के संगम स्थल पर बना हुआ है। यहाँ सागर की लहरों की आवाज स्वर्ग के संगीत की भांति सुनाई देती है। भक्तगण मंदिर में प्रवेश करने से पहले त्रिवेणी संगम में डुबकी लगाते हैं, जो मंदिर के बाईं ओर 500 मीटर की दूरी पर है। मंदिर का पूर्वी प्रवेश द्वार को हमेशा बंद करके रखा जाता है, क्योंकि मंदिर में स्थापित देवी के आभूषण की रोशनी से समुद्री जहाज इसे लाइट हाउस समझने की भूल कर बैठते हैं और जहाज को किनारे करने के चक्कर में दुर्घटनाग्रस्त हो जाते हैं। गणेश जी का मंदिर। समुद्र तट पर जहां स्नान घाट है, वहां घाट से ऊपर दाहिनी ओर एक छोटा सा गणेश जी का मंदिर है। लोग गणेश जी के दर्शन करके कन्याकुमारी मंदिर के दर्शन करने जाते हैं। विवेकानंद शिला। समुद्र में बने इस स्थान पर स्वामी विवेकानंद ने गहन ध्यान लगाया था। इस स्थान को श्रीपद पराई के नाम से भी जाना जाता है। प्राचीन मान्यताओं के अनुसार इस स्थान पर कन्याकुमारी ने भी तपस्या की थी। कहा जाता है कि यहाँ कुमारी देवी के पैरों के निशान मुद्रित हैं। इस स्मारक के विवेकानंद मंडपम और श्रीपद मंडपम नामक दो प्रमुख हिस्से हैं। सुचिंद्रम कन्याकुमारी से सुचिंद्रम की दूरी लगभग तेरह किलोमीटर है। इस स्थान को ज्ञान वन क्षेत्रम भी कहा जाता है। गौतम ऋषि के श्राप से इंद्र को यहीं पर मुक्ति मिली थी। बीएनटी की खास पेशकश।